स्थानीय अपराध शाखा चंद्रपुर द्वारा तलोधी में 3 जून 2022 को नकली सुगंधित तंबाकू बनाकर लोगों के स्वास्थ्य से खिलवाड़ कर रहे आरोपियों को गिरफ्तार करके लाखों रुपए का माल जब्त किया गया है। 2 जून 2022 को स्थानीय अपराध शाखा चंद्रपुर पुलिस निरीक्षक बाला साहिब खाड़े को एक मुखबिर के माध्यम से सूचना मिली कि सचिन वैद राव को पोस्ट तलोधी बालापुर क्षेत्र के मौजा वलनी से गिरफ्तार किया गया है। तलोधी बालापुर के फार्म हाउस पर माजा, ईगल और हुक्का कंपनी से सुगंधित तंबाकू ला रहे हैं। मशीन की मदद से नकली तंबाकू के डिब्बे में सील कर उसे सुगंधित तंबाकू के मजे के रूप में अवैध रूप से बेच रहे हैं। ऐसी सूचना मिलते ही तलोधी बालापुर के फार्म हाउस का निरीक्षण करते हुए मौके पर 25 से 30 वर्ष आयु वर्ग के कुल आठ बच्चे मौजूद थे। तंबाकू सामग्री, पैकिंग मशीन, तंबाकू निर्माता आदि वस्तुएं मिली। हुक्का, शीश, सुगंधित तंबाकू, ईगल सुगंधित तंबाकू, मजेदार सुगंधित तंबाकू, विभिन्न भारत मुहरबंद पैकेट और खुले सुगंधित तंबाकू कुल वजन 990 किलोग्राम 800 ग्राम अन्य सामग्री एक आरोपी द्वारा उपयोग किया गया कच्चा माल लाने और ऊपर के रूप में तैयार माल के परिवहन के लिए Maruti Suzuki Vitara Brezza M H zero six B M four one seven two कुल 25 मोबाइल फोन मौके से कुल आठ आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। आरोपियों के खिलाफ तलोड़ी थाने में भादंवी खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम 2006 की धारा 328, 420, 468, 472, 272, 273 और 188 के तहत नकली सुगंधित तंबाकू बनाने का मामला दर्ज किया गया है। चंद्रपुर से BCN news के लिए प्रवीण बतकी की रिपोर्ट।